Hello to my all viewers, आज हम आपके सामने लेकर आए हैं हिस्ट्री का नेक्स्ट टॉपिक बंगाल के वंश। इससे पहले हम हिस्ट्री के बाकी के टॉपिक्स कर चुके हैं, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप उन वीडियोस को देखिए ज़रूर जाकर, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। हिस्ट्री के जो ये मिडल के कुछ टॉपिक्स हैं, मध्यकालीन भारत से पहले के थोड़े से डिफरेंट आते हैं, थोड़े से अलग आते हैं और क्वेश्चंस इसमें से बहुत बनते हैं एग्जाम के लिए, तो हम इसको स्किप नहीं करेंगे। हमने सभी जो प्रीवियस आपकी हिस्ट्री की मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं उसमें हर एक टॉपिक क्लियर किया है, कोई भी टॉपिक हमने स्किप नहीं किया है। सो प्लीज़ उन वीडियोस को भी वॉच कीजिए। सो स्टार्ट करते हैं बंगाल के वंश। इसमें सबसे पहले आता है पाल वंश, जिसकी स्थापना जो है ये की गई बौद्ध धर्म के अनुयायी गोपाल के द्वारा। धर्मपाल के द्वारा क्या किया गया था? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई और देवपाल सर्वाधिक शक्तिशाली शासक माने जाते थे। किस वंश के? पाल वंश के। क्लियर हो गया। सेन वंश, हेमंत सेन के द्वारा जो है सेन वंश की स्थापना की गई। प्रसिद्ध शासक जो आते हैं ये आते हैं सेन वंश के बल्लाल सेन। और गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद के रचयिता हैं जयदेव। मध्य एवं दक्षिण भारतीय राज्य, तो मध्य एवं दक्षिण भारतीय राज्य में कौन सा वंश आता है? सबसे प्रथम वाकाटक वंश आता है। वाकाटक वंश की स्थापना जो है ये की गई 255 ईस्वी में विंध्य शक्ति के द्वारा। प्रसिद्ध राजा थे इसके प्रवर सेन, जिनके द्वारा चार अश्वमेध यज्ञ करवाए गए। बादामी के चालुक्य संस्थापक जो थे तो ये थे पुलकेशिन प्रथम, राजधानी वातापी। पुलकेशिन द्वितीय ने पर्शिया के राजा खुसरो द्वितीय के दरबार में राजदूत भेजा। रवि कीर्ति के द्वारा जो है ऐहोल अभिलेख लिखा गया है। कीर्ति वर्मन द्वितीय कौन था? बादामी के चालुक्य, जो बादामी वंश थे, बादामी के चालुक्यों का जो वंश था उसके कीर्ति वर्मन द्वितीय इस वंश का अंतिम शासक था, जिसने क्या किया? दंती दुर्ग से पर, दंती जिसे जिसे जो है दंती दुर्ग ने पराजित किया और राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की। आपको पता है राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? दंती दुर्ग के द्वारा। नेक्स्ट वन आता है वेंगी के चालुक्य। पुलकेशिन द्वितीय का जो भाई था, क्या नाम था उसका? विष्णुवर्धन। उसने क्या किया? विष्णुवर्धन प्रथम ने इस राजवंश की स्थापना की। तो वेंगी के चालुक्य की स्थापना किसके द्वारा की गई? पुलकेशिन द्वितीय के भाई विष्णुवर्धन प्रथम ने। ओके, नेक्स्ट आते हैं कल्याणी के चालुक्य। इसकी स्थापना जो है किसके द्वारा की गई? तो वो की गई थी तैलप द्वितीय के द्वारा।
तैलप द्वितीय ने राष्ट्रकूट के राजा कर्क द्वितीय को मार कर की और मान्यखेत जो है राजधानी थी उस समय। सोमेश्वर प्रथम ने क्या किया? राजधानी मान्यखेत से बदल दी कल्याणी। तो मान्यखेत से राजधानी बदली किसने थी? तो ये बदली थी सोमेश्वर प्रथम ने। आपने ये भी याद रखना है। नेक्स्ट वन विक्रमादित्य षष्ठ इस शाखा का अंतिम महान शासक था। नेक्स्ट वन आता है चालुक्य विक्रम संवत। तो ये चालुक्य विक्रम संवत जो है कब शुरू किया गया? तो ये किया गया था एक हजार छिहत्तर ईस्वी में आरंभ। अब आता है राष्ट्रकूट वंश, इसकी संस्थापक बता दिया दंती दुर्ग थे, है ना। और राजधानी कौन थी? मान्यखेत थी। प्रसिद्ध शासक कौन थे? कृष्ण प्रथम। महान निर्माता भी था। कौन? कृष्ण प्रथम ही महान निर्माता भी था। उसने क्या किया? एक ही चट्टान से काटकर एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया। तो एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो ये करवाया गया था कृष्ण प्रथम के द्वारा। नेक्स्ट आते हैं ध्रुव। ध्रुव जो था ये कौन था? ये राष्ट्रकूट वंश का प्रथम शासक था। कौन? ध्रुव। सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? अमोघ वर्ष, अमोघ वर्ष का पौत्र इंद्र तृतीय उसका नाम था। इसके समय अरबी यात्री अल मसूदी भारत आया। तो अल मसूदी भारत कब आया था? इंद्र तृतीय के समय में। कृष्ण तृतीय ने चोलों को परास्त कर, यानी कि उन्हें हरा कर रामेश्वरम एक विजय, रामेश्वरम में क्या किया? एक विजय स्तंभ तथा एक मंदिर का निर्माण करवाया। किसने? कृष्ण तृतीय ने। नेक्स्ट आता है पल्लव वंश के वास्तविक संस्थापक कौन थे? तो पल्लव वंश के वास्तविक संस्थापक थे सिंह विष्णु। और इनकी राजधानी क्या थी? इनकी राजधानी थी कांची। पुत्र महेंद्र वर्मन, ठीक है, उसके शासनकाल में संस्कृत के प्रसिद्ध रचनाकार हैं। संस्कृत के महाकवि भारवी ने प्रसिद्ध ग्रंथ किरा अर्जुनियम, गलत लिख के आया है तो मैंने सामने लिख दिया है किराता अर्जुनियम की रचना की। नेक्स्ट वन आता है नरसिंह वर्मन प्रथम। ये क्या था? यशस्वी शासक था और इसे वातापी कोण की उपाधि भी दी गई है। नरसिंह वर्मन ने मामल्लपुरम या महाबलीपुरम नगर की स्थापना की। नरसिंह वर्मन द्वितीय ने क्या किया? कांची के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया? नरसिंह वर्मन द्वितीय के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, पूर्वी के गंग। ओके, तो जो पूर्वी के गंग है इन्हें चेड़ गंग के नाम से पुकारा जाता था। नरसिंह देव वर्मन ने कोणार्क का प्रसिद्ध सूर्य मंदिर बनाया। तो कोणार्क का प्रसिद्ध सूर्यदेव मंदिर किसके द्वारा बनाया गया है? बनवाया गया है नरसिंह देव वर्मन के द्वारा। इस मंदिर को काला पैगोड़ा भी कहा जाता था। ब्लैक पैगोड़ा बहुत बार क्वेश्चन आता है कि ब्लैक पैगोड़ा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है, तो ये कोणार्क मंदिर प्रसिद्ध है। ओके, कोणार्क का सूर्य मंदिर। नेक्स्ट वन आता है अनंत वर्मन ने पुरी के प्रसिद्ध मंदिर जगन्नाथपुरी मंदिर का निर्माण करवाया। तो जगन्नाथपुरी मंदिर का निर्माण किसके द्वारा? अनंत वर्मन के द्वारा। केसरी शासकों ने भुवनेश्वर में प्रसिद्ध लिंगराज मंदिर बनवाया और जो ये लिंगराज मंदिर है, ये नागर शैली का महत्वपूर्ण उदाहरण है। नेक्स्ट आता है हमारे सामने चोल वंश। तो चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय था। कौन था? विजयालय। नेक्स्ट वन है, इनकी राजधानी क्या थी? तो चोलों की राजधानी थी तंजौर या तंजावुर, प्रसिद्ध नेम प्रेजेंट टाइम में तंजावुर कहते हैं। राजराज प्रथम को इस वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता था। क्लियर? और इन्हों, इसने तंजौर के प्रसिद्ध राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया। तो राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया गया था राजराज प्रथम के द्वारा। चोल शासनकाल में गोपुरम शैली का जन्म हुआ। तो गोपुरम शैली का जन्म चोल शासनकाल में। इसकी मृत्यु के बाद राजेंद्र प्रथम शासक बना। महिपाल को पराजित कर गंगई कोट की उपाधि ग्रहण की किसने? राजेंद्र प्रथम ने। इस काल में दक्षिण भारत में मूर्ति कला ने एक नई ऊंचाई को स्पर्श किया। तो ये सबसे बड़ी मूर्ति कौन सी है? श्रवण बेलगोला गोमतेश्वर की विशालकाय मूर्ति है। विष्णु के उपासक को अलवार कहा जाता था और शिव उपासक को नयनार कहा जाता था। सो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा कंप्लीट होता है प्राचीन इतिहास, जिसमें हमने कौन कौन से टॉपिक्स किए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक काल, वैदिक साहित्य, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, सोलह महाजनपद, जनपद, मगध साम्राज्य, सिकंदर का भारत आक्रमण, मौर्य वंश, मौर्योत्तर काल, दक्षिण भारतीय राज्य, मौर्योत्तर काल के विदेशी राजाओं का शासन, गुप्त वंश, गुप्तोत्तर काल के वंश और राज्य, भारत पर विदेशी आक्रमण। क्लियर? तो हमने यहाँ पे गुप्तोत्तर काल तक के क्वेश्चंस किए हैं। अब हम करेंगे मध्यकालीन भारत। यहाँ पे हमारा प्राचीन इतिहास कंप्लीट होता है। अगर आपने प्रीवियस टॉपिक्स के वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप उन वीडियोस को वॉच कीजिए। क्विक रिवीजन है आपके लिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको ज़रा सा भी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much friends, stay tuned, stay happy, stay blessed.